नमस्ते साथियों, आप सभी का एक बार पुनः आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। जैसा कि आप ऊपर देख पा रहे हैं, आज हम शिविरा पंचांग सत्र 2023-24 के विषय में बात करने वाले हैं। जारी करता है निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर श्रीमान कानाराम जी आईएएस। क्रमांक आप यहाँ पर देख पा रहे हैं और जारी करने की जो दिनांक है वह है 22 जून 2023। महत्वपूर्ण तथ्य क्या क्या हैं? सत्र आरंभ, तो सत्र कब से शुरू हो रहा है? तो शिक्षकों के लिए शुरू हो रहा है 26 जून 2023 से और विद्यार्थियों के लिए हो रहा है 1 जुलाई 2023 से। मतलब बच्चों की उपस्थिति हमें 1 जुलाई 2023 से शुरू करनी है। प्रवेशोत्सव चलेगा 26 जून 2023 से 15 जुलाई 2023 तक। ये पहली दफ़ा है और उसके बाद हो सकता है कि विभाग के द्वारा आगे भी इसकी अंतिम तिथि बढ़ा दी जाए। और जो बच्चे पूरक परीक्षा देंगे, परीक्षा उन पर बच्चों का प्रवेश हमें आगामी कक्षा में हम कह सकते हैं कि परीक्षा परिणाम जारी होने की के 10 दिन के अंदर करना है। विद्यालय संचालन एक पारी विद्यालयों के लिए ग्रीष्म अवकाश में 1 अप्रैल से 30 सितंबर तक साढ़े सात बजे से 1 बजे तक कुल 5 घंटे 30 मिनट, प्रत्येक कालांश वह 35 मिनट का रहेगा। शीतकालीन कालांश विभाजन रहेगा। अवधि 1 अक्टूबर 2023 से 31 मार्च 2024 तक 10 से 4 बजे तक कुल 6 घंटे प्रथम 6 कालांश, मतलब 1 से 6 तक के जो कालांश है वह है तो 40-40 मिनट के और सातवां और आठवां अर्थात अंतिम दो 35-35 मिनट के। प्रार्थना सभा कुल 25 मिनट का समय निर्धारित किया गया है, जिसमें राष्ट्रगीत, प्रार्थना, योगाभ्यास, सूर्य नमस्कार यह ऐच्छिक है, प्राणायाम, समाचार वाचन, प्रतिज्ञा व राष्ट्रगान इत्यादि गतिविधियां शामिल हैं। स्वच्छता पखवाड़ा 1 सितंबर से 15 सितंबर 2023 के मध्य। IFA अर्थात iron and folic acid tablets जो हैं वह कक्षा 6 से 12 के बच्चों को नीली गोली दी जानी है और कक्षा 1 से 5 के बच्चों को पिंक या गुलाबी गोली, ये गोलियां प्रत्येक महीने के प्रत्येक मंगलवार को दी जाएंगी। प्रत्येक महीने के पहले सोमवार को प्रार्थना सभा में समस्त कार्मिकों और विद्यार्थियों के द्वारा तंबाकू का प्रयोग न करने की शपथ भी ली जाएगी। परख और परीक्षाएं इस प्रकार से रहेंगी। प्रथम परख 23 से 25 अगस्त, द्वितीय 19 से 21 अक्टूबर, अर्धवार्षिक परीक्षाएं 11 से 23 दिसंबर 2023, तृतीय परख रहेगा 20 से 22 फरवरी 2024 और वार्षिक परीक्षाएं रहेंगी स्थानीय परीक्षाएं 8 से 25 अप्रैल 2024। और वार्षिक परीक्षा परिणाम घोषित करने की तिथि स्थानीय परीक्षाओं के लिए 30 अप्रैल 2024 रहेगी। आगामी सत्र वह जो है वह 1 मई 2024 से स्टार्ट हो जाएगा। कक्षा 5 व 8 के लिए वार्षिक परीक्षा की तिथि अलग से घोषित की जाएंगी तथा 10 व 12 के लिए वार्षिक परीक्षा की तिथि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर के द्वारा अलग से घोषित की जाएंगी। कक्षा 1 से 5 में SIQE के तहत 3 योगात्मक आकलन किए जाने हैं।
जो निम्न प्रकार रहेंगे। पहला जो टर्म है वह है 45 प्रतिशत कोर्स का लिया जाएगा, जो कि सितंबर 2023 में। दूसरा टर्म जो है वह नेक्स्ट इस 45 के आगे का 40 प्रतिशत जनवरी 2024 में, और तृतीय जो है वह जो 15 प्रतिशत बच गया उसके साथ मिलाकर बोर्ड परीक्षा से पूर्व किया जाएगा। और परख की अवधि में साला समय से पूर्व परख की तैयारी हेतु बच्चों को छोड़ा जा सकता है, पर शिक्षकों को पूरे समय रुकना होगा। अर्धवार्षिक परीक्षा से पहले एक दिन का और वार्षिक परीक्षा से पूर्व दो दिवसों का परीक्षा तैयारी अवकाश किया जाएगा। ये राजपत्रित और रविवार के अवकाश को छोड़कर होगा। कक्षा 10 और 12 को 14 दिन का परीक्षा तैयारी अवकाश दिया जाएगा। बस्ता मुक्त शनिवार की बात करें तो 20 फरवरी 2020 को मुख्यमंत्री महोदय द्वारा की गई बजट घोषणा की अनुपालना में प्रत्येक शनिवार को बस्ता मुक्त शनिवार अर्थात नो बैग डे या bag_free_saturday मनाया जाएगा। इस योजना के तहत प्रत्येक शनिवार को विद्यार्थी स्कूल बैग के बिना ही विद्यालय आएंगे और प्रत्येक शनिवार को कक्षा स्तर के अनुसार थीम आधारित निम्न गतिविधियां संपादित की जाएंगी। पहला शनिवार होगा राजस्थान को पहचानो, दूसरा होगा भाषा कौशल विकास, तीसरा होगा खेलेगा राजस्थान बढ़ेगा राजस्थान, चौथा शनिवार मैं वैज्ञानिक बनूंगा और पांचवा शनिवार बाल सभा मेरे अपनों के साथ। बस्ता मुक्त शनिवार के दिन आनंददायी तरीके से सीखने सिखाने की प्रक्रिया कक्षावार न होकर निम्नांकित समूहवार होगी। पहला समूह बनेगा अंकुर, जिसमें कक्षा वर्ग रहेंगे एक और दो। दूसरा समूह जो वह बनेगा उसका नाम है प्रवेश, जिसका न, जिसमें तीन चार पाँच कक्षाएं रहेंगी। दिशा नाम का तीसरा समूह है जिसमें छः से आठ तक की कक्षाएं शामिल की जाएंगी। चौथा समूह जो है उसका नाम होगा क्षितिज, इसमें नौ और दसवीं क्लास के बच्चे होंगे। और पांचवा समूह होगा उन्नति, जिसमें ग्यारह और बारह के बच्चे शामिल होंगे। स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त यानी पंद्रह अगस्त, गणतंत्र दिवस यानी छब्बीस जनवरी तथा गांधी जयंती अर्थात दो अक्टूबर उन्हीं तिथियों को मनाए जाएंगे, जबकि अन्य दिवस, उत्सव या जयंतियां उस सप्ताह के शनिवार को तय कार्यक्रम में से अंतिम चालीस मिनट निकालकर संपन्न करवाए जाएंगे। माह के अंतिम शनिवार को अंतिम चालीस मिनट शिक्षक और विद्यार्थी श्रमदान करेंगे। बस्ता मुक्त शनिवार के कारण बाल सभाएं, मासिक स्टाफ बैठक, अभिभावक शिक्षक बैठक जिसे हम पीटीएम के नाम से जानते हैं, राजू मीना राजू या गार्गी मंच, एसएमसी एसडीएमसी के कार्यकारिणी की बैठक जो आज तक अमावस्या को होती रही थी, ये भी शनिवार को आयोजित की जाएंगी। अवकाश रहेंगे इस प्रकार से। मध्यावधि अवकाश जो है वो सात से उन्नीस नवंबर रहेंगे, कुल मिलाकर तेरह दिन के। शीतकालीन अवकाश पच्चीस दिसंबर दो हज़ार तेईस से पाँच जनवरी दो हज़ार चौबीस तक, कुल मिलाकर बारह दिन के। ग्रीष्म अवकाश की बात करें तो सत्रह मई तेईस से तेईस जून दो हज़ार चौबीस तक रहेंगे। उक्त अवकाशों के दौरान मंत्रालयिक एवं चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी केवल राजपत्रित अवकाशों का ही उपभोग कर सकेंगे। शिक्षक शिक्षक खेलकूद प्रतियोगिताएं तहसील स्तरीय होंगी 15 से 16 सितंबर, जिला स्तरीय होंगी 22 से 23 सितंबर और राज्य स्तरीय होंगी 30 से 31 दिसंबर 2023 में। शिक्षक सम्मेलन इस प्रकार से रहेंगे। जिला स्तरीय 13 से 14 अक्टूबर 2023 और राज्य स्तरीय होंगे 10 से 26 जनवरी, सॉरी 10 से 11 जनवरी 2024 के मध्य। कार्य माहवार कार्य दिवस इस प्रकार से रहेंगे। जुलाई 2023 में आप यहाँ पर ये एक को समझेंगे सिर्फ हम कि जैसे जुलाई में कुल मिलाकर कार्य दिवसों की संख्या 26 है, इसमें से पाँच और पाँच रविवार है तो 26 और पाँच इकतीस। अब इस 26 में से एक ही अवकाश हो, एक अवकाश है, तीन उत्सव है, पाँच शनिवार है, अर्थात इन 26 में से पाँच ये शनिवार और कम कर देंगे तो कुल मिलाकर 20 शिक्षण दिवस हमारे हिस्से में आएंगे। सभी प्रकार से सभी महीनों के इस प्रकार से कार्य दिवस और शिक्षण दिवस आपके समक्ष यहाँ पर रखे गए हैं। जैसे हम बात कर सकते हैं दिसंबर में जैसे 20 हैं तो यहाँ पर कार्य दिवस शिक्षण दिवस छः ही रहेंगे और एक शनिवार रहेगा नो बैक डे वाला जिसमें, और उसके बाद में हाफ ईयरली exam आ जाएंगे, इसलिए नो बैक डे नहीं मनाए जाएंगे। अप्रैल में भी एक तो मनाया जाएगा, बाकी में ईयरली exam रहेंगे, इसलिए चार ही शिक्षण दिवस हमारे हिस्से में आएंगे। तो आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही है। नमस्ते, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।